उत्ता प्रदेश के बरेली में आम आदमी पार्टी की विधान सवा प्रतियाशी कृष्णा भारत दौाज ने कहा हमारी टककर बीजेपी से है हमें कोई नहीं हरा सकता हम दिल्ली बाले मंडल पर चुनाव लड़ रहे हैं जनता की शमस्याओं से रूबरू कराते हुए बताया प्रदेश शरकार ने कोई काम नहीं किया है न रोजगार के लिए काम किया गया है नहीं जनता के लिए मेडिकल फील्ड में कोई काम नहीं किया गया है यहां एक रवड फैक्टरी हुआ करती थी जो आज तक बंद पड़ी है लोग वेरोजगार हो गए है एक सुगर मील भी हुआ करती थी वो भी बंद पड़ी है उसके लिए शांसत बिधायक ने कोई काम नहीं किया है मैं एक प्रतियाशी हूँ इसके लिए हम लडाई हमला किया जो विधायक आवाज और शांसत कार्याले से चंद कदम दूर पर हमला हुआ था किसी सांसत किशी विधायक ने इस मामले की आलोचना नहीं की मैं कमजोर महला परिशान थी या नहीं थी मेरे साथ भाशपा के लोग मेरी सुरक्षा की बात करते थे वो केबल दिखावा है मैं एक महला हूँ मेरे साथ जो भी कुछ हुआ उसके लिए भाजपा के लोगों ने मेरा कोई साथ नहीं दिया महलाओं की सुरक्षा के लिए वैसे इंतजाम किये जाएंगे जैसे कि दिल्ली में किये गए है 2000 बारे के बाद निर्भया कांड के बाद महलाओं की सुरक्षा को मुख्य मंतरी अरविंद केजरीवाल ने चौकस किया है और उसी सुरक्षा के तरीके से दिल्ली में किये गए है वैसे ही सुरक्षा के इंतजाम में अपनी बरेली और अपनी यूपी की जुनता की महलाओं के लिए भी करवाए जाएंगे महलाएं काम करती हैं घर चे बाहर निकलती हैं उनके लिए शंपूर सुरक्षा की विबस्था की जाएगी साथ ही उत्तर प्रदेश की अपनी कुछ प्रात्मिक्ता हैं अपनी कुछ जरूरते हैं उन पर भी हम लोग काम करेंगे महलाओं के लिए क्या करेंगी हैं अपर पाट जीतने के बाद आप महलाओं की सुरक्षा हमेशा से बहुत बड़ा मुद्दा रहता है जिस तरीके से आप लोग जानते हैं कि दिल्ली में 2012 का निर्वया कांड हुआ था उसके बाद में आमाद्मी पार्टी की सरकार बनी और आमाद्मी पार्टी की सरकार बनने पर उन्होंने CCTV का इंस्टॉले परेली मेलब जो महलाओं जो रात में काम करती हैं यह बाहर निकलती हैं ओफिस के लिए काम करती हैं तो उनके लिए कैसे पुकता इंतिजाम हैं पुलिस उनकी मौके पर कैसे मदद करें साथी साथ उनकी करीब कोई शिकायत करती हैं तो उनकी जो है जांको से उनको अब तक शैर की राजनीती कैसी चली आई है के एक पट्टी कुलर चाती कि पट्टी कुलर सोच के मोग आज समझ्याओं के दर्द को समझे तो बरेली की जद्ताइबा समझ चुकी है शहर के लोग भी समझ चुके हैं शहर जो है वो सिर्फ्-Mोमेन शहर नहीं लगता है शहर में बहुत गाउं वहर होते हैं जहां पर पानी की द्रिद्र स्जा इसको लेकिए आप क्या करें। आप सीलिंग को देखेंगे कि उत्तरप्रदेश के 16 महानगरों में जो प्लॉट्स हैं लोगों की जमीने हैं जो महानगर जिन पर बसाए गए हैं जहां पर जो है कि नगर निगम सारी सुविधाय दे रहा है लेकिन फिर भी उस जमीन को जो सीलिंग में डाला गया है तो इस त तरीके के छोटे-चोटे प्रात्मिक केंद्र भी हमारे पास नहीं है तो इस सभी तरीके की ववस्ता जो शेहर में होनी चाहिए और मेरा पूरा प्रयास लएगा कि मैं अपनी शेहर की जन्ताओं को इन तमाम सुविधायों को में दिल्वाओं में इसके लिए आप करेंगे जी बहुत बड़ा सवाल किया है कि जिस तरीके से बरेली का मलग छित्र बढ़ रहा है तो यह बात में जानती हूं कि हरवार एक डिस्ट्रिक हस्पिटाल बनाना मुश्किल है लेकिन दिल्ली के तरश पर महुला क्लीनिक बनाया जा सकता है जिससे कि बहुत चोटी-चोटी लोगों के लिए बहुत चोटी-चोटी समस्याओं को लोगों को अपने ही एरिया में उन्हें निजात मिल जाएगी और एमस की नहीं हमारे बरेली के लिए कई तरीके के कई तरीके की ज़रूत है यहां पर कैंसर होस्पिटल की ज़रूत है हमारे लिए कुछ अच्छे गव देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर